हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Medico Trader पे। तो आज हम लोग दोस्तों फिर से syncom formulation इंडिया लिमिटेड का एक बार फिर से एनालिसिस करने जा रहे हैं। दोस्तों है तो ये एक प्रकार से आपको मान लीजिए इसको मैं पैनिक स्टॉक की ही कैटेगरी में रखूँगा। क्यों? क्योंकि देख सकते हैं तेरह रुपये का शेयर है, ठीक है। और दोस्तों पेनी स्टॉक्स की सबसे बड़ी मतलब कि डिमेरिट्स आपको क्या होती है, लिक्विडिटी का, कि उसमें कभी कभार तो मतलब कि जैसे होता है ना शेयर को पंप एंड डंप करने वाला सिस्टम, तो वो इन सब चीज़ों में बहुत ज़्यादा होता है, तो लिक्विडिटी की प्रॉब्लम होती है। तो आपको अगर आप इसमें अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या करना चाहते हैं, या फिर जो लोग इसमें पहले से हैं मतलब, तो सोच समझ के चीज़ें वगैरह करें। बाकी अपन इसका जब चार्ट पैटर्न वगैरह देखेंगे तो चार्ट में मैं अगेन आपको बताऊंगा इसमें क्या सब चीज़ें हुई हैं नहीं हैं, और एक एनएससी डाटा देखेंगे कि इसमें कितना बाय सेल वगैरह चल रहा है, क्या है इसका 52 हाइक वगैरह। तो वीडियो को लास्ट तक आप लोग पूरा देखें। चलिए दोस्तों चलते हैं। अब इस शेयर की आप कल की क्लोजिंग देख सकते हैं दोस्तों कितने पे है, तेरह रुपये पैंसठ पैसे पे, और कल के दिन में इस शेयर ने दिया है जीरो पॉइंट बीस पैसे का बढ़ोतरी। पेनी स्टॉक है दोस्तों, तो ये पैसे में ही ऊपर नीचे इसका होता है, ठीक है। परसेंटेज के फॉर्म में देखेगा तो one point four nine percent के फॉर्म में हुआ है, ठीक। पिछले पाँच दिनों को अगर डाटा देखते हैं तो दोस्तों ये शेयर आपको एक रुपये पंचानवे पैसे ऊपर गया हुआ है, जो कि ये सोलह परसेंट हो रहा है। तो देख सकते हैं एक रुपये ही डेढ़ रुपये शेयर ऊपर जाता है तो इसके परसेंटेज बदल जाते हैं। क्यों? क्योंकि मतलब कि छोटे शेयर्स होते हैं तो कभी-कभी ये लोग भी कभी कहते हैं ना कि छोटा बम बड़ा धमाका वाला सिस्टम ये भी बहुत करते हैं। पिछले एक मंथ का दोस्तों डाटा देखते हैं तो ये शेयर आपको जीरो पॉइंट पंद्रह मतलब कि जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट पंद्रह पैसे ऊपर गया, जो कि आपको one point one one percent के ऊपर में गया। तो यहाँ से मैंने आपको अलग-अलग टाइम फ्रेम पे इसके वो बता दिए। दोस्तों मैं हर वीडियो में अलग-अलग टाइम फ्रेम इसीलिए बताता हूँ, जैसे वन डे का डाटा, पाँच डे का डाटा और वन मंथ का डाटा। इससे आपको मतलब एक लॉन्ग व्यू चलता है। अभी ऐसा होता है कि कोई शेयर मान लीजिए चार सौ रुपये दोस्तों नीचे गिरा हुआ है, ठीक है, फॉर एग्जांपल नीचे गिरा हुआ है। अब अपन आज के दिन अगर, अगर सिर्फ अपन उसका आज का डाटा देख लेंगे कि भाई एक दिन में तो ये बीस रुपये ऊपर चढ़ा है, हमने जाकर उसको खरीद लिया, भाई ये तो बीस रुपये ऊपर चढ़ा है इसको खरीद लो। बट आप उसका लॉन्ग टर्म भी तो एनालिसिस करेगा, क्या पता वो डाउन ट्रेंड में चल रहा हो और एक बस उसने नीचे के साइड जाने के टाइम एक ऊपर के बस एक कैंडल बनाई हो, उसमें आप घुस गए, आपका लॉस हो गया। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों देखनी पड़ती हैं, ठीक है। अब इसी के साथ दोस्तों हम लोग चलते हैं एनएससी के साइड पे। एनएससी के साइड पे हम लोग यहाँ पर इसका देखेंगे कि कैसा क्या चीज़ें वगैरह चली है, ठीक है दोस्तों। बस एक सेकंड, अब अपन यहाँ पे लिख देते हैं syncom syncom. तो ये रहा दोस्तों syncom formulation इंडिया लिमिटेड यहाँ पे आ गया। दोस्तों वीडियो को आप पूरा लास्ट तक देखते रहिए और जो भी आपके डाउट्स वगैरह आते हैं आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं बताने का पूरा पूरा कोशिश करूँगा इसमें, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर क्या है कि मैं आपको इस चीज़ का सलाह बिल्कुल भी नहीं दूंगा कि आप बाय करें या सेल करें उसको, वो आपके मतलब सारी चॉइसेस रहेंगे। बट मैं आपको इसका एक प्रॉपर एक नॉलेज दे दूंगा कि आपको पता तो चले कि इसमें चल क्या रहा है। क्योंकि क्या होता है ना कि बहुत लोग आपको प्रमोटर स्टेक, ये स्टेक, वो सारी चीज़ें वगैरह बताती हैं, बट दोस्तों क्या है कि उन सबसे भी ज़्यादा बड़ी चीज़, वो चीज़ें ज़रूरी हैं, वो भी फंडामेंटल्स देखने काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हैं, बट उससे भी ज़्यादा ज़रूरी होता है दोस्तों चार्ट। तो वीडियोज़ तो लोग हज़ारों बनाते हैं, बट चार्ट जो है कि बहुत कम लोग समझाते हैं, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस share की दोस्तों देख सकते हैं प्रीवियस क्लोजिंग कितनी है, तेरह पॉइंट पैंतालीस की। इस share की जो ओपनिंग हुई है वो है कितना दोस्तों, तेरह पॉइंट पचासी का। इस share ने जो हाई लगाया वो है दोस्तों तेरह पॉइंट नब्बे का, और जो लो है वो कल के दिन लगाया था बारह पॉइंट नब्बे का, मतलब एक रुपये नीचे, और क्लोजिंग दिया अगेन दोस्तों तेरह पॉइंट साठ का, ठीक है। यहाँ सबको ये सारी चीज़ें पता चली। अब हम इसका ऑर्डर बुक में आते हैं, तो ऑर्डर बुक में आप देख सकते हैं कि इसमें लास्ट में बाय क्वांटिटी ही लगा हुआ था पंद्रह सौ एटी नाइन का, जो कि मतलब एक प्रकार से आ, मतलब कि बाय क्वांटिटी लगा हुआ है, मतलब कि ऑर्डर्स प्लेस नहीं हो पाए होंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों अब कल के दिन का ट्रेडेड वॉल्यूम देख लेते हैं थोड़ा सा, ट्रेडेड इन्फॉर्मेशन, ठीक। तो ट्रेडेड इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं कल के दिन में ट्रेडेड वॉल्यूम कितना हुआ, पंद्रह पॉइंट बीस लाख का। ट्रेडेड वैल्यू कितना था उसका, दो करोड़ का। इस share का टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन है दोस्तों बारह सौ तिरासी करोड़ का, ये टोटल इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है, ठीक है। इसका फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन कितना है दोस्तों, सिक्स ट्वेंटी एट का, जो कि टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन का फिफ्टी परसेंट होता है। तो फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन ये होता है दोस्तों कि कितने नंबर ऑफ शेयर्स मतलब कि मार्केट में है एज ए पब्लिक में। तो ये डाटा शो, ये दोस्तों हमेशा जो डाटा है ना फिफ्टी परसेंट से कम होना चाहिए, कम होता है तो ही ज़्यादा बेनिफिशियल्स वगैरह मतलब कि काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है, ठीक। अब दोस्तों यहाँ पर आते हैं फिफ्टी टू वीक हाई। तो इस share का दोस्तों फिफ्टी टू वीक हाई है, क्या है वो एटीन पॉइंट सिक्स फाइव का, और fifty two week to fifty two week low लगाया है इसने छब्बीस अप्रैल दो हज़ार तेईस को, कितना का, फाइव पॉइंट नाइन जीरो का। यहाँ से चलिए मैंने आपको ये सारी चीज़ें बता दी। अब दोस्तों मैं एक और चीज़ आपको हमेशा हर वीडियो में कहता हूँ कि आप अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, कोई भी share बाय या सेल कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, आपको उसकी प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए। अब syncom है, आपने बस देखा और उसको खरीद डाला, बट आपको पता होना चाहिए कि उसकी बेसिक इंडस्ट्रीज क्या है दोस्तों, फार्मास्यूटिकल कंपनी है वो एक प्रकार का। मतलब कभी भी अगर मार्केट में फार्मास्यूटिकल कंपनीज को लेकर बैड न्यूज़ वगैरह आती है तो आप उससे एक तरह से वो हो सकते हैं, सचेत हो सकते हैं कि भाई इसमें कुछ होने वाला है, या प्राइस एक्शन को देख के आप इसमें डिसीजंस ले सकते हैं। तो ये नॉलेज भी होना आपको काफ़ी ज़्यादा दोस्तों ज़रूरी है, पता होना चाहिए। अब चलिए इसी के साथ क्या है ना कि इसकी आ, कुछ चीज़ें अपन, ये मैं दोस्तों एक बार बाद में आपको दिखाऊंगा। चलिए अब चलते हैं चार्ट पे, चार्ट पे। चार्ट क्योंकि सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, एकदम बिंदास। दोस्तों वीडियो को पूरा आप लोग लास्ट तक देखा करिए, क्योंकि लास्ट तक मैं इसमें बहुत तगड़ी तगड़ी चीज़ें ही बताता हूँ, ऐसा नहीं है।
अपन अभी थोड़े से छोटे यूट्यूबर हैं बट सब कुछ बताते हैं। चलिए syncom, ऐसे इसका नाम syncom formulation है। कुछ दिन पहले वगैरह से ही दोस्तों ये चीज़ मतलब कि आया है। तो हाँ, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों क्या हुआ है कि ये कुछ दिन पहले ही वगैरह आया वगैरह है। तो अगर ये वन वीक का चार्ट है, ठीक, तो वन वीक पे आप देख सकते हैं ये जो, ये जो लेवल था, ये लेवल, ये लेवल जो था, ये लेवल क्या हुआ दोस्तों, ब्रेक हुआ, अगेन ऊपर गया और अगेन इसी पे आया और इसी पे सपोर्ट ले रहा दोस्तों। कितना बढ़िया सपोर्ट का फॉर्मेशन है, मतलब कि इसमें अभी देखा जाए अगर कुछ लोग एंटर करते हैं तो उन्हें अच्छे टारगेट इस लेवल्स के देखने को मिल सकते हैं। बाकी <coughs> बाकी मैंने आपको ये लेवल इसीलिए बताया हूँ क्योंकि यहाँ से प्राइस दोस्तों नीचे गिरा था। तो जिस जगह से प्राइस दोस्तों नीचे गिरता उसका मतलब ये है कि यहाँ पे कुछ इस प्राइस पे कुछ ऐसे लोग बैठे हुए हैं कि जो बड़े लोग हैं जो यहाँ से प्राइस को नीचे की साइड पुश कर रहे हैं या फिर पोजीशंस काट रहे हैं, तो इसलिए ये डाउन चला गया, ठीक है। तो अपन को वही चीज़ प्राइस एक्शन में समझ होनी चाहिए। तो जैसे मान लीजिए इस प्राइस को तोड़ा, सपोर्ट लिया अगेन 10.95 का और अभी ये 13.60 का। तो अभी ये दोस्तों ऐसा लगता है मुझे कि ये तगड़े तरीके से आपको नहीं भी तो 16.70 तक का बहुत अच्छा मतलब कि एक प्रकार से टारगेट्स आपको देखने के लिए यहाँ पे मिल सकता है। काफ़ी मतलब तगड़ा टारगेट यहाँ पे इस लेवल पे देखने को मिल सकता है। अब दोस्तों याद रखिएगा कि इसी लेवल से फिर क्यों गिरा, कोई तो बात होगा ना कि यहाँ पे गिरा, यहीं से मतलब मान लीजिए ये जो प्राइस है सोलह रुपया सत्रह रुपये के आसपास है, यहीं से फिर <coughs> नीचे नीचे क्यों आया, <coughs> सॉरी दोस्तों, कि ग्यारह रुपये के प्राइस तक नीचे क्यों आया। तो इसका रीज़न दोस्तों यहाँ यह होता है कि देखिए खुद कैंडलस्टिक पैटर्न इंडिकेशन देती हैं, आप न्यूज़ बेसिस छोड़िए, आप चार्ट पे अगर ध्यान से अगर कोई बारीकी देखिए दोस्तों, पहली बात ये होना चाहिए कि आपने जिस जिस स्टॉक्स वगैरह में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है आपको रोज़ उसका चार्ट खोल के देखना चाहिए। मैं ये कभी नहीं कहता कि अगर आपने लॉन्ग टर्म भी किया हुआ है तो आप उसके चार्ट्स ना खोलें, आप चार्ट्स खोल के रोज़ देखिए क्या चल रहा है उसमें। कोई ऐसा तो नहीं पता चला आपने तीन सौ का कोई शेयर बाई किया हुआ है दोस्तों और आप सोच रहे हैं हाँ भाई मैं लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म हूँ, और वो गिरते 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 तीन रुपये पे आ गया, तब आप देख रहे हैं चार्ट खोल के अरे यार काश मैंने पहले देख लिया। तो ऐसा नहीं, आप, आपका पैसा उसमें लगा हुआ है तब उसको पूरी तरीके से देखिए। जैसे दोस्तों यहाँ पे इसलिए गिरा, एक इंडिकेशन ये बियरिश कैंडल इन्वर्टेड हैमर, फिर अगेन एक इन्वर्टेड हैमर, और ना तो इसका हाई ब्रेक हुआ और ना तो इसका हाई ब्रेक हुआ, और यहाँ से एक ट्रेंड नीचे की साइड में आ गया। तो अपन को ये चीज़ होना चाहिए कि भाई अब यहाँ पर हो सकता है कुछ ऐसा कि अगर मेरे को अच्छा प्रॉफिट्स हो गया तो मैं प्रॉफिट्स बुक करूँ, एंड अगेन फिर जब ये इस प्राइस पे आएगा, जैसे हेल्दी कैंडल यहाँ पे बना है काफ़ी ज़्यादा, तो मैं फिर से एंट्री मार के और एक दो पॉइंट्स का यहाँ पे टारगेट ले सकूँ। देखिए एंट्री लेने के बस यही चीज़ें नहीं होती हैं, एंट्री लेने के लिए दोस्तों हमें वॉल्यूम्स भी देखना आना चाहिए, हम एक दो इसमें ईएमए भी देखते हैं, थोड़े इसके <coughs> जैसे हम लोग ट्रेंड ट्रेंड एनालिसिस तो मैंने आपको यहाँ पे बता ही दिया क्योंकि अभी ये कैंडल काफ़ी हेल्दी ऊपर बना है, ठीक है। और बाकी हम थोड़े से फंडामेंटल्स वगैरह भी देखते हैं, तो ये सारी चीज़ों देख के ही मतलब कि पोजीशन एक बनाई जाती है। बट आपको यहाँ से एक चीज़ पता चलता है कि कैंडलस्टिक पैटर्न से कि भाई अब इस जगह से मतलब ये डाउन ट्रेंड नीचे की साइड आने वाला है, डाउन ट्रेंड नीचे के आने वाला है, ठीक है। तो ये लेवल अभी आप मार्क करके रखें। और बाकी ये आपको मतलब जिस प्रकार ये अभी जा रहा है काफ़ी अच्छा मतलब कि आ, मतलब कि कैंडल बनाया है, तो मे बी अगर ये आ, इसी रेंज वगैरह में इसी वगैरह में हो जाए तो तीन रुपये चार रुपये आपको ऊपर देखने का बहुत तगड़े तरीके से मिल सकता है। बाकी दोस्तों इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेश्चन रहे तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं अगेन दो तीन दिन के बाद फिर इस पर एक वीडियो बना दूंगा, जो भी अपडेट्स रहेगा। मैं चाहता हूं कि पर डे मतलब हर दो तीन दिन पे इनके कैंडल्स के मैं अपडेट्स आपको दे दूं कि जिन्हें नहीं देखना आ रहा कम से कम इस वीडियो के माध्यम से वो चीज़ें वगैरह समझ जाएँ। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ धन्यवाद।